कंग्रेस आनेक मुख माख़ां गुलाब नवी आजाद र पदठियाक, कंग्रेस र पदठियाक करी शे गुलाब नवी ऐ बियाबली कटेक्षा कुरिशे रहुल बाहिनिये जीतु ठीर नेताक अपमान करा रभीजुग और दुहेजा सोभीशा निर्वास्ट प्राखनाट कॉंग्रेस अट एनेडरे धूमुहार स्रिष्टी हुईशे कॉंग्रेसं कुरिशा निर्वास्ट परेस्टी हुई में काताक अगारोकों। सब्सक्राइब पत्राइब राहूल कांधी कि केगेरे कि दिते हिर्ग गुलम नहीं अजाटे लेतर फिर लेंड फिर्जाटी सिर्टनेत्री रहल इंवेशी के लिएर के प्रवियत कर दो चैनले फिर्टिस प्रदिट तन इनने मपिछ भी है यंप्रेडिकतिबल लिडऱ्। कॉंचरेश प्रफिर्सपूमोती सुनिया गंधी की कारे जे लिए पर्ती इली की बाटिय। बिजैटने इंड ही बेरी एडिए स्वेंगिजित लिए प्रामा एंट data is a futile attempt it is not happening neither it has any sense that her mission!!" the result what happens the people who were loyal to the party or who are loyal to the party they are deserting one-by-one, I think these are natural processes and in 2015 I have predicted that in Congress party sometime will only Gandhis will remain all others will be रहुल गंदी को सरा सर उनके उपर ही आरोप लगाया गया कि कॉंगरेस का जो अब तेकी है रहुल गंदी इमेच्योड है उनका उपर कोई आरोप किसीने नहीं लगाया जो भी कॉंगरेस का बारा से छोटा लिदर उनुभव सेम है आप कैमेरा आफ करके बात कीजिए होना सहिए ओ नहीं है बीजेपी को तो अशूट करता है हमनों को तो सूट करता है ठीक है लेकिन फॉम कॉंग्रेस पॉंट अब यू इस इस गोई गंधी ही कॉंग्रेस में रह जाएगा और कोई नहीं रहेगा तो बीजेपी के लिए 24 के लिए लिए भरदान है रहुल गं का साथ जब भारत का लोग गंप्यार करता है बीजेपी का लीडर्स लोग माइल स एहड हो जाता है तो इसलिए वो तो बीजेपी के लिए शूट करता है लेकिन कॉंग्रेस में आज जो अजात साहब जो चिथी लिखा है ओही चिथी में 2015 में लिखा था तो फिर ओलू को ही बात बोलना सुरू का देता है, लेकिन बात यही है कि these are issues, that those issues are there, still there and those issues will be there.